सराव के आदिपती ने पत्नी को धारेधार कुलाडी से हमला कर मौत के घाट उतार दिया ऐसे सरावी को कड़ी सजा मिलने चाहिए जिससे ऐसे सरावी जो आत्मघाती कतम उठाने से पहले उनकी रूकाब जाए और सराव पीना भूल जाए कसम से फिलाल पुलीश हत्यारा पती वा दो बच्चियों के पिता की तलास में हैं घटना ग्रामेन थाना छेतर अंतगर ग्राम मगरदर्रा के तुमरिटोला में खेत में एक मैला का सव ग्रामेन पुलीश ने बरामत किया है जहां मैला के पती द्वारा कुलाहडी से प्रहार कर पत्नी की हत्या कर दिया गया जहां घटना के बाद से पती फरार बता जा रहा है आपको बता दे की मरतक मरतिका राजेस्वरी पती बाबलाल चवान उम्र 32 वर्स मुल्ता ग्राम परस्वानी थाना हट्टा निवासी है जिसकी पिछले 12 वर्स पहले साधी हुई थी जो पिछले एक साल से पती यहां दो बच्चियों के साथ परिवार समेद मायके में रह रह रही थी आज सुबह मैला अपने मा के साथ महुआ चुन्नेवा अधिया कीती में पानी चलाने खेद गई हुई थी लेकिन सुबह करीब 10 बजे उसके पती कुलाडी लेकर खेट पहुचा और पत्नी पर हमला करके उसे मौत के घाट उतार दिया उसके बाद जंगल के रास्ते से वह फरार हो गया परीजनों की माने तो म्रतिका वह उसके पती के बीच अकसर पारिवारिक विवाद होता रहता था क्यूंकि पती बावलाल सराप का आदि था और उसने अपने सारे जेवर गिर्वी रग दिये थे जहां इनी बातों को लेकर अकसर पती पत्नी के बीच विवाद होता रहता था 31 मार्च घटना दिनांग को भी विवाद होने की बात सामने आई है जिस पर आवेश में आकर पती ने खेत पहुचकर कुलाडी से प्रहार कर पत्नी की हत्या कर दी गई इस घटना की जानकरी लगने के बाद ग्रामीन थाना पुलीस मौके पर पहुची और मृतिका का सव बरामत कर पियम करवाया और मर्ग कायम कर मामले को जाच कर विवेचना में लिया है घटना के बाद पती फरार है जिसके पुलीस सरगमी से तलास कर रही है अपने इस चक लक्ष्मी चैन चौधरी आसूब्या प्राप्त होई कि मगरद्र में खेट में किसी विक्ति ने अपने पत्नी की हत्या कर दी ये मौके पततकाल पहुचे वहां पर मृतिका राजश्वरी मौहा के पेड़ की नेचे पड़ी भी थी करीब दस बजे उसका पति अपने हांत में के लिए लेकर यहुआ है अपने पति की सारापिने कर, से माना करती थी इसी वाद को लेकर इसी बात कर सी के नाव का मेरा नाम लक्षम चाहिए चाहदरी तुख्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्